हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ deshimashroom की रेसिपी। तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो देख सकते हैं यहाँ कितने प्यारे प्यारे mashroom हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए सबसे पहले मैं इन सभी को अच्छी तरह से धो लेती हूँ। और ये जो mashroom है ये मम्मी लाई है जंगल से और बहुत ही सुंदर सुंदर थे। ऐसा लग रहा था मानो सूर्यमुखी का फूल हो, एकदम बिल्कुल उसी तरह खिला खिला सा था। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ मैं जल्दी जल्दी से धो लेती हूँ। और फ्रेंड, mashroom को हम लोग गांव में खुखंडी भी बोलते हैं और आप लोग के उधर क्या-क्या बोला जाता है तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट में। तो फ्रेंड्स, मैंने सभी को धो लिया है और कट भी कर लिया है। तो यहाँ मैंने कढ़ाई पे तेल डाल दी हूँ और प्याज मैंने डाल दिया है, देख सकते हैं। और प्याज की मात्रा थोड़ी ज़्यादा डाली है क्योंकि mashroom में थोड़ी प्याज ज़्यादा डालने से ज़्यादा अच्छा बनता है। तो पहले प्याज को अच्छी तरह से पका लेंगे, उसके बाद ही इसमें mashroom डालेंगे। तो प्याज पक गई है, देख सकते हैं ब्राउन कलर की हो गई है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ mashroom. इसी तरह से मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। तो प्लीज़ फ्रेंड, थोड़ा वीडियो हिल रहा है, कारण ये है, यह है कि एक हाथ से मैं पकड़ी हूँ और कैमरा, सॉरी मोबाइल, और, और दूसरे हाथ से मैं चला रही हूँ, इस वजह से थोड़ा हिल, हिलता है, तो प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। और यहाँ मैं डाल रही हूँ हल्दी। और नमक, स्वादानुसार नमक मैंने डाल दिया है। उसके बाद यहाँ मैं डाल रही हूँ मसाले। मसाले का पेस्ट मैंने पहले ही तैयार कर लिया है। आ, हरी मिर्च, काली मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट मैंने बना लिया है, तो देख सकते हैं इसमें मैंने डाल दिया है।
तो देख सकते हैं इस, इसमें मैं पानी नहीं डाली हूँ, फिर भी देख सकते फिर भी कितना पानी छोड़ दिए हैं, देख सकते हैं। तो फ्रेंड मैं इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी, बस जो मसाले का पानी है वही मैं इसमें ऐड करूँगी। तो अब जब मैं मसाले का पानी तैयार की थी उसे मैं डाल दी हूँ। अब इसे आठ से दस मिनट के लिए मैं ढक के छोड़ दूँगी ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। तो प्लीज़ फ्रेंड, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें अपना सपोर्ट दीजिएगा प्लीज़। तो यहाँ आठ से दस मिनट हो गए थे तो यहाँ देख चेक कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, कितनी अच्छी तरह से रेसिपी बनके तैयार है। तो फ्रेंड, आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ।